So good morning guys, और Current Affairs के रिवीजन वाले वीडियो में सबसे पहले हम पुराने महीने के Current Affairs का रिवीजन करेंगे। तो हमारा पहला प्रश्न क्या है? संयुक्त राष्ट्र ने 27 दिसंबर को किस दिन के रूप में मंजूरी दी है? तो आंसर होगा एपिडेमिक प्रिपेयर्डनेस डे। फिर बताओ इंटरनेशनल बॉक्सिंग एसोसिएशन के अध्यक्ष कौन है? उमर क्रेमलेव है, नए बने। इसका हेडक्वार्टर आपको मिलेगा लॉजेन स्विट्जरलैंड में। फिर बताओ कौन सा देश 2021 में यूरोपीय कराटे चैंपियनशिप की मेजबानी करेगा? तो ये होंगे क्रोएशिया में। क्रोएशिया की कैपिटल जैगरेब है, करेंसी है क्रोएशियन कुना, प्रेसिडेंट है जोरान मिलनोविच। फिर यूनेस्को ने किसके नाम पर एक अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार शुरू करने की घोषणा की? तो आंसर होगा बंगबंधु शेख मुजीबुर रहमान। ये बांग्लादेश के पहले राष्ट्रपति थे। देखो यूनेस्को मतलब होता है United Nation Educational Scientific and Cultural Organisation, जिसका हेडक्वार्टर आपको मिलेगा पेरिस फ्रांस में। इसके हेड है ऑद्रे उजाले। फिर है खुद कमाओ घर चलाओ, ये योजना किसने शुरू की? तो आंसर होगा सोनू सूद ने, जिसमें वो गरीब लोगों को ई रिक्शा भेंट करेंगे। फिर है अबू धाबी ग्रैंड प्रिक्स 2020 किसने जीती? तो आंसर होगा मैक्स वर्स्टैपन ने। ये मैक्स वर्स्टैपन नीदरलैंड के ड्राइवर हैं और रेड बुल की कार चलाते हैं, रेड बुल के ये ड्राइवर हैं आप कह सकते हो, नीदरलैंड की इनकी नेशनलिटी है। और हाँ गाइज, अगर आप बैंक एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आपकी बैंक परीक्षा की तैयारी को और भी ज़्यादा मजबूत करने के लिए Unacademy आपके लिए ला रहा है कुछ नए स्पेशल बैचेज जो कंडक्ट कराए जाएंगे इंडिया के टॉप एडुकेटर्स के द्वारा। Unacademy है इंडिया का number one online education platform, जहां आपको मिलता है मौका देश के टॉप एडुकेटर्स के द्वारा कंडक्ट की जा रही live classes के साथ साथ फ्री doubt clearing sessions में हिस्सा लेने का। तो Unacademy पे आपको मिलेंगे देश के सभी टॉप एडुकेटर्स एक ही प्लेटफॉर्म पे। तो 25 जनवरी से आ रहा है उद्देश्य बैच आपकी IBPS RRB Prelims की तैयारी को और भी ज़्यादा मजबूत बनाने के लिए। उसके साथ ही 25 जनवरी को आ रहा है ACE बैच आपकी IBPS PO की तैयारी को और मजबूत बनाने के लिए। इसी के साथ 25 जनवरी से ही स्टार्ट हो रहा है Accelerator Batch SBI Clerk की एग्जाम 2021 की तैयारी में आपकी मदद करने के लिए। इनके अलावा और भी कई बैचेज आ रहे हैं 25 जनवरी से, जिससे आपकी बैंक्स एग्जाम की तैयारी होगी और भी आसान। तो अग-, तो अगर आप फर्स्ट टाइम Unacademy पर आ रहे हैं तो यूज करें मेरा अनलॉक कोड CRACKEXAM10, एनरोल करें इन फ्री Test Series में और एक्सपीरियंस करें Unacademy प्लेटफॉर्म को। इतना ही नहीं, अगर आप Unacademy का प्लस Subscription लेंगे तो इस कोड से आपको 10% का इंस्टेंट डिस्काउंट भी मिलेगा। कोड क्या है? CRACKEXAM10। तो आपको सारे इंपॉर्टेंट लिंक्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे और वहीं पे आपको सारी जानकारी भी मिल जाएगी। तो अभी हम बढ़ते हैं आगे।
फिर है विश्व की सबसे अधिक बोले जाने वाली भाषा कौन सी बनी? इंग्लिश। किसके according? According to Ethnologue, Ethnologue के रिपोर्ट के अनुसार। और दूसरे नंबर पे चीनी मंदारिन को बताया और तीसरे नंबर पे हिंदी को बताया। फिर है राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस, ये हम मनाते हैं चौदह दिसंबर को। फिर है किस भारतीय टेनिस खिलाड़ी ने दुबई में इंटरनेशनल टेनिस फेडरेशन डबल खिताब जीत लिया? तो ये जीता अंकिता रैना ने। किसके साथ मिलकर के? जॉर्जियाई साथी है इनकी एकातेरिन, एकातेरिन के साथ मिलकर। ये प्रश्न मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि ये भारतीय हैं अंकिता रैना, इसीलिए। फिर है किसने हैशटैग गॉट योर कवर्ड अभियान को शुरू किया? तो आंसर होगा भारतीय एक्सा लाइफ इंश्योरेंस ने, जिसके एमडी सीईओ पराग राज है, मुंबई में इसका हेडक्वार्टर है। बढ़ते हैं आगे। फिर है किस नदी के नीचे भारत का पहला फोर लेन सुरंग बनाया जाएगा? तो आंसर होगा ब्रह्मपुत्र नदी के नीचे, असम में ब्रह्मपुत्र के नीचे बनेगा ये। फिर है फीफा रैंकिंग जो आई थी उसमें भारत की रैंक क्या रही? भारत की रैंक रही 104, टॉप पे बेल्जियम रहा। देखो फीफा का हेडक्वार्टर आपको याद होना चाहिए, ज्यूरिख स्विट्जरलैंड में है और इसके अध्यक्ष है ज्ञानी इन्फेनिटो। फिर है किसे 2021 के नोबेल शांति पुरस्कार के लिए नामित किया गया? तो आंसर होगा बेंजामिन नेतन्याहू को। ये इजराइल के प्रधानमंत्री हैं। एक तो ये और एक अबू धाबी के जो क्राउन प्रिंस है मोहम्मद बिन जायद अल नहयान, इन दोनों को नॉमिनेट किया गया। फिर एक किस राज्य सरकार ने जगन्नाथ थोड़ू योजना शुरू की? तो आंसर होगा आंध्र प्रदेश। इसमें छोटे व्यवसाय वालों को यानी कि जो स्ट्रीट वेंडर्स होते हैं उनके लिए ब्याज मुक्त ऋण दिया जाएगा। फिर है भारतीय अंग दान दिवस, इंडियन ऑर्गन डोनेशन डे, ये 27 नवंबर को मनाया जाता है। एक वर्ल्ड ऑर्गन डोनेशन डे भी होता है, वो हम 13 अगस्त को मनाते हैं। फिर है अलवणीकरण संयंत्र यानी कि डीसैलिनेशन प्लांट, ये स्थापित करने वाला भारत का चौथा राज्य बना कौन सा? महाराष्ट्र। मैंने कहा चौथा राज्य, तो पहले तीन कौन कौन है? तमिलनाडु, गुजरात और आंध्र प्रदेश। फिर है विदेशी धरती पर संस्कृत में शपथ लेने वाले भारतीय मूल के पहले सांसद बने डॉक्टर गौरव शर्मा उनका नाम है, और किस विदेशी धरती पर? न्यूजीलैंड में। फिर है मास्क बैंक का उद्घाटन कहाँ पे किया गया? तो ये किया गया था दिल्ली में। फिर है कोयले से विद्युत यानी कि बिजली उत्पादन करने वाला पहला अरब देश कौन सा बना? तो आंसर होगा यूनाइटेड अरब अमीरात। फिर है खेल मंत्रालय किसे राष्ट्रीय खेल महासंघ के रूप में मान्यता दी खेल मंत्रालय ने? तो आंसर होगा भारतीय तीरंदाजी संघ को। अच्छा, तीरंदाजी से याद आता है हमारे जो आर्चरी एसोसिएशन ऑफ इंडिया है उसके अध्यक्ष कौन है? अर्जुन मुंडा है, जो कि जनजातीय मामलों के मंत्री हैं। खेल मंत्री हमारे किरण रिजिजू हैं। और दो तीन दिन पहले ही हमने एक प्रश्न पढ़ा था इनसे कि अभी इन्हें अतिरिक्त प्रभार दिया गया। चलो ये प्रश्न आपके लिए बनता है अब कि इन्हें किस मंत्रालय का अतिरिक्त प्रभार मिला है, ये आपको बताना है। बढ़ते हैं आगे।
अच्छा, तो कल के Current Affairs का भी हम रिवीजन कर लेते हैं। तो पहला प्रश्न आपसे पूछा गया था, किस राज्य में मनरेगा के तहत कार्य दिवसों की संख्या को 100 से बढ़ा करके 150 दिनों तक कर दिया? तो आंसर होगा उत्तराखंड। फिर पूछा था किसने हिमाचल प्रदेश का पहला ऑनलाइन युवा रेडियो स्टेशन लॉन्च किया? तो आंसर होगा जयराम ठाकुर, हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री। फिर है किस राज्य या यूनियन टेरिटरी के गुच्छी मशरूम को जीआई टैग मिला? तो आंसर होगा जम्मू कश्मीर। फिर आपसे पूछा था एलआईसी के मैनेजिंग डायरेक्टर के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तो आंसर होगा सिद्धार्थ मोहंती को। एलआईसी के अध्यक्ष एम आर कुमार हैं। फिर आयुष्मान भारत महात्मा गांधी स्वास्थ्य बीमा योजना शुरू की अभी Rajasthan की सरकार ने। फिर पूछा था ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स 2020 में कौन सा देश टॉप पे रहा? तो आंसर होगा यूएसए, भारत इसमें फोर्थ नंबर पे रहा। फिर पूछा था सुंदरम फाइनेंस के मैनेजिंग डायरेक्टर के रूप में किसे नामित किया गया? तो आंसर होगा राजीव लोचन को। फिर है विश्व के टॉप 300 सहकारी संस्थाओं में टॉप पे रहा इफ्को। इफ्को मतलब हो गया Indian farmers fertilisers cooperative limited. फिर पूछा था किस बैंक के द्वारा इंस्टा एफ एक्स लॉन्च किया गया? ये एक मोबाइल एप्लीकेशन है जो लॉन्च किया आईसीआईसीआई बैंक ने। फिर है किस पेमेंट बैंक ने ग्राहकों को धोखाधड़ी से बचन, बचाने के लिए सेफ पे शुरू किया? तो आंसर होगा एयरटेल पेमेंट बैंक ने, जिसके सीईओ हैं अनुब्रत विश्वास। फिर है टेलीकम्युनिकेशन कंसल्टेंट्स इंडिया लिमिटेड के नए सीएमडी के रूप में नियुक्त किया संजीव कुमार को। फिर आपसे पूछा था माता प्रसाद का निधन हो गया, ये किस राज्य के पूर्व गवर्नर रहे? तो आंसर होगा अरुणाचल प्रदेश के। बढ़ते हैं आगे। अच्छा, स्टैटिक क्वेश्चन देखते हैं। पहला प्रश्न आपसे पूछा जा रहा है, ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री कौन है? स्कॉट मॉरिसन है। ऑस्ट्रेलिया की कैपिटल कैनबेरा होती है। अभी देखो ऑस्ट्रेलिया से आपको एक पॉइंट याद होगा, यहाँ का जो राष्ट्रगान है उसमें एक शब्द बदल दिया गया था। इनके राष्ट्रगान में, नेशनल एंथम में एक लाइन होती है, for we are young and free. तो यहाँ पे यंग को रिप्लेस कर दिया वन से, तो नई लाइन बन गई for we are one and free. तो ये आप ध्यान रखना। फिर है राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस, नेशनल कंज्यूमर राइट डे, ये हम 24 दिसंबर को मनाते हैं और इसकी थीम रही थी द सस्टेनेबल कंज्यूमर। वैसे एक वर्ल्ड कंज्यूमर राइट डे भी होता है, वो हम 15 मार्च को मनाते हैं। फिर बताओ बैंक ऑफ बड़ौदा का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? वडोदरा गुजरात में है। इसके चेयरमैन है हसमुख अधिया, एमडी सीईओ संजीव चड्डा है। अभी बैंक ऑफ बड़ौदा ने महिलाओं के लिए आत्मनिर्भर योजना भी शुरू की थी। फिर इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन की मेंस वर्ल्ड कप रैंकिंग जो आई थी उसमें भारतीय पुरुषों की टीम कौन से स्थान पे रही? चौथे स्थान पे। टॉप पे बेल्जियम की टीम रही थी। और अगर महिलाओं की रैंकिंग में बात करेंगे। वुमेन्स वर्ल्ड कप रैंकिंग जो आई थी उसमें भारतीय महिलाओं की टीम की जो रैंक रही थी वो नाइन रही थी और इसमें टॉप पे रही थी नीदरलैंड की टीम। फिर से सुनो, पुरुषों की टीम में तो बेल्जियम टॉप पे है और भारत चौथे स्थान पे है। महिलाओं की टीम में नीदरलैंड टॉप पे है और भारतीय टीम नौवें स्थान पे है। अच्छा, इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? लॉजेन स्विट्जरलैंड में है। फिर है वर्ल्ड ब्रेल डे, विश्व ब्रेल दिवस हम चार जनवरी को मनाते हैं। फिर है my tears with Rajiv triumph and tragedy नाम की बुक को किसने लिखा बताओ? वजाहत हबीबुल्ला ने लिखा है। फिर अगला प्रश्न है your best days today नाम की बुक किसने लिखा है? इसको लिखा है अनुपम खेर ने। इंपॉर्टेंट बुक है, याद रखना रखना। फिर है अ बुके ऑफ फ्लावर्स नाम की बुक को किसने लिखा? डॉक्टर कृष्णा सक्सेना ने लिखा है। अगला प्रश्न है किचन टू ग्रेटिट्यूड नाम की बुक को लिखा किसने? विकास खन्ना ने लिखा है। फिर अगला प्रश्न भी बुक से है, गैस्ट्रिक कैंसर नाम की बुक को किसने लिखा है? डॉक्टर अशोक के वेद ने। बढ़ते आगे। अच्छा, डेज की बात करते हैं। पहला प्रश्न है आपसे, अंतर्राष्ट्रीय श्रम दिवस कब मनाते हैं? तो आंसर होगा एक मई को। वर्ल्ड ट्यूना डे, ट्यूना एक मछली होती है, ये हम मनाते हैं दो मई को। वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम डे ये मनाया जाता है तीन मई को और इसकी थीम रही थी जर्नलिज्म विदाउट फियर और फेवर। फिर है वर्ल्ड अस्थमा डे। देखो वैसे तो इसका कोई डे फिक्स नहीं होता, मई के पहले मंगलवार को होता ही है। लास्ट टाइम हमने 2020 में इसे पाँच मई को मनाया था और इसकी थीम रही थी इनफ अस्थमा डेथ। फिर इंटरनेशनल मिडवाइफ्स डे ये हम पाँच मई को मनाते हैं और वर्ल्ड एथलेटिक्स डे होता है सात मई को। देखो एथलेटिक्स यानी कि स्पोर्ट्स से रिलेटेड कुछ डे और याद रखो। नेशनल स्पोर्ट्स डे 29 अगस्त को होता है। इंटरनेशनल स्पोर्ट्स डे ये 6 अप्रैल को होता है। ये दोनों आपको याद रखने हैं। फिर है वर्ल्ड रेड क्रॉस डे, ये होता है आठ मई को। और वर्ल्ड थैलेसीमिया डे ये भी आठ मई को ही होता है। फिर है विश्व प्रवासी पक्षी दिवस, मैंने बताया था ये साल में दो बार मनाया जाता है, मई और अक्टूबर में, मई और अक्टूबर के दूसरे शनिवार को। तो 2020 में हमने 9 मई और 10 अक्टूबर को मनाया था वर्ल्ड माइग्रेटरी बर्ड डे और इसकी थीम थी बर्ड्स कनेक्ट आवर वर्ल्ड। फिर है नेशनल टेक्नोलॉजी डे, ये 11 मई को होता है। एक नेशनल साइंस डे भी होता है जो हम 28 फरवरी को मनाते हैं। तो गाइज ये था आज का हमारा Current Affairs का रिवीजन वाला वीडियो। देखो वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक ज़रूर करना और अपने दोस्तों के साथ में ज़रूर से इसे शेयर करना। अब कुछ क्वेश्चंस आप लोगों से पूछे जाएंगे, क्वेश्चंस आप लोग लगाना और देखना कितने क्वेश्चंस आप लोगों से बन पा रहे हैं। बाकी हम इनको कल सॉल्व करते हैं। ये रहे क्वेश्चन आपके सामने।